जम्मू कश्मीर के पुलवामा में शहीद हुए जवानों को मेरा सत सत नमन। 14 फरवरी का दिन भले ही लोगों के लिए वैलेंटाइन डे सेलिब्रेशन का दिन हो, लेकिन यह दिन इतिहास में जम्मू कश्मीर की सबसे दुखद घटना की याद भी दिलाता है। जम्मू कश्मीर की यह घटना इतनी दुखद थी जिसे भुलाया नहीं जा सकता। जम्मू कश्मीर में श्रीनगर के पुलवामा में 14 फरवरी 2019 को हुए आतंकी हमले की आज पूरे चार साल हो गए हैं। इस हमले में जैश ए मोहम्मद, जो कि एक आतंकवादी समूह था, और इसी के एक ट्वेंटी इयर्स बॉय मीन्स बीस साल का एक लड़का आदिल अहमद डार जिसका नाम था, उसने एक साढ़े तीन सौ किलो के विस्फोट से भरी हुई कार को बस से भिड़ा दिया था और उस बस में CRPF central reserve police force के 40 जवान थे और वो टक्कर इतनी भयंकर थी कि बस के खरपच्चे उड़ गए थे और 40 जवान तुरंत ही शहीद हो गए थे। इसीलिए तभी से 14 फरवरी को ब्लैक डे के रूप में मनाया जाता है। यह वो दिन है जिसे हम कभी भूलेंगे नहीं और ना ही दोषियों को माफ़ करेंगे। और इस हमले का बदला भारत ने बहुत जल्दी ही ले लिया। 26 फरवरी की सुबह तड़के तीन बजे भारत के विमान पाकिस्तानी सीमा में दाखिल हुए और जैश के आतंकी हमलों पर बम बरसाए और जैश के आतंकी समूह को तबाह कर दिया गया। आज चार साल बाद भी देश उन जवान शहीदों को नमन करता है। पुलवामा में उन बलिदानियों की याद में स्मारक बनाए गए हैं और उन स्मारक को बनाने के लिए उनके गांव से ही मिट्टी लाई गई थी। माँ भारती के सभी वीर सपूतों का, उनके सर्वोच्च बलिदान को यह देश सदैव याद रखेगा और उनका ऋणी रहेगा।